हेलो एवरीवन, मैं कपिल भाटिया BELLS overseas से। आज हम कंपैरिजन करेंगे यूके और कनाडा का। ये दोनों कंट्रीज में बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कंफ्यूज रहते हैं कि हमें यूके जाना चाहिए या कनाडा। ऑल्दो जो हमारे पंजाब के स्टूडेंट्स हैं उनकी हमेशा से फर्स्ट प्रेफरेंस कनाडा ही रहती है। लेकिन आज मैं जो भी इनके प्रॉज एंड कॉन्स हैं वो आपसे शेयर करूंगा कि अगर आप कनाडा के लिए जाते हैं तो कनाडा में पीआर प्रोबेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा रहती हैं। स्टूडेंट्स जो वहाँ जाते हैं वहाँ पर उनकी पीआर ऑप्शंस ज़्यादा रहती, इसलिए स्टूडेंट्स कनाडा को प्रेफर करते हैं। तो कनाडा के ये प्लस पॉइंट है कि वहाँ पर पीआर अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पर एक तो आपको फेडरल की पीआर है पूरे कनाडा की गवर्नमेंट की, सेकंड वहाँ पर 10 प्रोविंसेस अलग अलग हैं, उन्होंने अपना अलग से प्रोविंस नॉमिनेशन प्रोग्राम स्टार्ट करा हुआ है। अगर आपकी फेडरल में पॉइंट्स नहीं बनते जो कि सीआरएस स्कोर के बेस पे होते हैं, तो आप पीएनपी ले सकते हैं। पीएनपी हमेशा कंपैरेटिवली कम रहता है सीआरएस स्कोर से, जो कि फेडरल गवर्नमेंट ने फेडरल की पीआर के लिए आपको चाहिए। सेकेंडली, कनाडा में जो ऑप्शंस हैं कोर्सेज की, अगर हम बात करते हैं कि यूके में के कंपैरेटिवली कनाडा में डिप्लोमा प्रोग्राम्स हैं, वहाँ पर आप चाहे 1 ईयर का सर्टिफिकेट कोर्स कर सकते हैं, उसके बाद भी आपको 1 ईयर का वर्क परमिट मिलता है। सेकेंडली, अगर आप 2 इयर्स का डिप्लोमा लेते हैं कनाडा में तो वहाँ पर 3 इयर्स का आपको वर्क परमिट मिलता है, पोस्ट स्टडी वर्क परमिट। तो जैसा कि सभी स्टूडेंट्स को पता है कि 1 ईयर का वर्क परमिट कंप्लीट करने के बाद आप अपनी पीआर अप्लाई कर सकते हैं। तो पीआर अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं, इसीलिए कनाडा हमेशा हमारे स्टूडेंट्स की फर्स्ट प्रेफरेंस रहती है। बट अगर आप बात करें यूके की, यूके की जो ऑप्शंस हैं, अगर हम international study destination top of the world countries में कर रहे हैं तो वो यूएसए और यूके ही आती हैं। आप देखें कि अगर टॉप 100 यूनिवर्सिटीज़ भी आप गूगल करें क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग पे, तो भी उनमें मैक्सिमम यूके और यूएसए की ही रहेंगी। तो अगर स्टडी की कंपैरेटिवली हम कहें तो स्टडी डेस्टिनेशन बेटर यूके है और स्टडी वहाँ पर बेटर है यूके में। लेकिन यूके में सिर्फ आपको बैचलर्स या मास्टर प्रोग्राम मिलता है। और एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट यूके का मास्टर स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि कनाडा में जो मास्टर्स हैं वो 2 इयर्स की रहती है और जो बैचलर्स है वो 4 इयर्स की रहती है। लेकिन यूके में जो बैचलर्स है वो 3 इयर्स की रहती है। सेकेंडली, जो मास्टर है सिर्फ ओनली 1 ईयर, सिर्फ 1 साल की मास्टर्स है और वर्क परमिट आपको 2 इयर्स का ही मिलता है, चाहे आप बैचलर्स करें चाहे आप मास्टर्स करें, यानी कि 1 ईयर मास्टर्स के बाद भी यूके में 2 ईयर का वर्क परमिट मिलता है। वेयरएज कनाडा में जो बैचलर्स मैंने बताया 4 इयर्स की, उसके बाद भी आपको 3 ईयर का ही वर्क परमिट मिलता है। चाहे आप 2 इयर्स का डिप्लोमा करते हैं तब भी आपको 3 ईयर का ही वर्क परमिट मिलता है। तो जिन स्टूडेंट्स को ये टारगेट रहता है कि हमने स्टडी में अपना बेस्ट देना है या हमने बहुत टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ना है, तो वो स्टूडेंट्स यूके को प्रेफर करते हैं। ऑल्दो यूके ने भी अब काफ़ी रिलैक्सेशन दी है, जैसे कि उन्होंने 2 ईयर का post study work permit recently start करा है और तकरीबन 1 साल से ही ये स्टार्ट हुआ और 1 जुलाई से ये स्टूडेंट्स को स्टार्ट होगा मिलना 2 इयर्स का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट, जिन भी स्टूडेंट्स ने रिसेंटली अपनी स्टडी कंप्लीट की है, चाहे बैचलर या मास्टर्स। सेकेंडली, जो यूके में आपको जो सबसे बड़ा बेनिफिट रहता है वो ये है कि अगर आपने 2 इयर्स का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट के बाद किसी भी कंपनी से स्पॉन्सरशिप ले ली है, आगे ये होता था कि टायर 2 कंपनी स्पॉन्सर्ड लिस्ट बनी हुई थी, सिर्फ आप उन्हीं कंपनी से आप स्पॉन्सरशिप ले सकते हैं। बट अब यूके ने ये भी हटा दिया है कि आप किसी भी कंपनी से स्पॉन्सरशिप लेके अगर आप 5 इयर्स तक वहाँ पर वर्क करते हैं तो उसके बाद आप पीआर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो अब पीआर ऑप्शंस यूके में भी अवेलेबल हैं। तो इसलिए अब स्टूडेंट्स को मैंने ये वीडियो इसीलिए बनाई है कि आप अपना डिसीजन ले पाएँ कि अगर आपने कनाडा में जाना है तो आपको ये प्रोबेबिलिटीज़ हैं और अगर आप यूके जाना चाहते हैं तो ये प्रोबेबिलिटीज़। फिर भी अगर आपका कोई भी क्वेश्चन और रहता है तो आप नीचे दिए नंबर पे कॉल कर सकते हैं या हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thanks for watching.
Bells Overseas. Visit us or call us for visa services. Follow us on our social handles for latest offers and updates.